So what's up guys, welcome back to my channel gaming with AR. तो आज की वीडियो में हम लोग दोबारा से खेलने वाले हैं supermarket manager simulator. तो आज का एपिसोड बहुत ज़्यादा ही अमेजिंग होने वाला है क्योंकि आज के एपिसोड में हम लोग बहुत सारी चीज़ें करने वाले हैं और फाइनली गेम में Cashier की अपडेट आ चुकी है। तो सबसे पहले हम लोग Cashier को हायर करते हैं और अभी मेरे पास हंड्रेड एनर्जी भी है। तो मुझे एक और चीज़ ये भी देखनी है कि Cashier को हायर करने के बाद हम लोगों को उसको डॉलर भी देना पड़ेंगे या नहीं, क्योंकि यहाँ पर वर्कर हायर लाइसेंस लिखा हुआ है इसलिए। तो यहाँ पर मैंने इसको परचेज तो कर लिया है लेकिन अभी तक Cashier नहीं आया है। तो क्या पता हो सकता है कि Cashier बाहर से आ रहा हो। तो सामने के साइड से कोई आ तो रहा है, देखते हैं कि यह हमारा Cashier है या नहीं। तो यहाँ पर एक Cashier नहीं, बहुत सारे Cashier आ चुके हैं और यहाँ से मैं इनको डायरेक्ट हायर कर सकता हूँ। तो अब मेरे समझ में आ चुका है कि ये किस तरीके से वर्क कर रहा है। तो अभी हम लोगों ने वर्कर के लाइसेंस को परचेज करा है और अब हमें अपनी मर्जी से किसी भी वर्कर को हायर करना पड़ेगा। तो अभी के लिए मैं इसी वर्कर को हायर करने वाला हूँ क्योंकि मुझे थोड़ा सही लग रहा है। और अभी मुझे ये डाउट है कि ये सिर्फ एक दिन के लिए हायर हुआ है या परमानेंट हायर हो चुका है। वैसे अगर हमने इसको एक दिन के लिए हायर करा है तो ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। तो यहाँ पर फाइनली कस्टमर आ चुका है, देखते हैं कि इसकी स्पीड कितनी है। तो इसकी स्पीड नॉर्मल है, ना ज़्यादा अच्छी है और ना ज़्यादा बुरी है, लेकिन ये एक अच्छी चीज़ है क्योंकि मुझे इसको हायर करना ही था क्योंकि अभी मुझे बहुत सारे काम हैं। तो अब कैश काउंटर की तो टेंशन नहीं है मुझे। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं वेजिटेबल रैक को बाय करने वाला हूँ क्योंकि लास्ट ही एपिसोड में हम लोगों ने प्रोडक्ट लाइसेंस जीरो को बाय करा था जिसमें बहुत सारे वेजिटेबल थे। तो डिलीवरी टाइम को स्पीड अप मैंने कर दिया है और डिलीवरी आ चुकी है हमारे रैक की। तो मुझे पहले ऐसा लग रहा था कि एक छोटा सा रैक होगा, लेकिन ये सही है, फ्रिज के बराबर है तो फ्रिज के बराबर में ही इसको प्लेस कर देते हैं। और जैसे जैसे supermarket को एक्सपेंड करते जाएंगे तो हर चीज़ को अलग करते जाएंगे हम लोग। मतलब अभी शेल्फ, फ्रिज और रैक साथ ही हैं लेकिन ये अलग अलग जगह होंगे। तो यहाँ पर बस तीन ही वेजिटेबल है, मुझे लगा थोड़े से ज़्यादा होंगे। तो वेजिटेबल के साथ साथ एक और चीज़ भी अनलॉक हुई थी लाइसेंस में, वो है ये पीनट बटर। तो इसको भी हम लोग शेल्फ पे प्लेस कर देंगे। मैंने सारी चीज़ों को ऑर्डर दे दिया है। तो डिलीवरी में टाइम लगेगा, मैं आप लोगों को थोड़ी देर के बाद मिलता हूँ। तो चारों ही बॉक्स को मैं supermarket में लेकर आ चुका हूँ। वैसे बॉक्स एक ही है पीनट बटर का। तो वेजिटेबल जिस चीज़ में आए हैं इनको क्या कहते हैं आप लोग मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो ऐसे ही और अच्छी वीडियोस के लिए इस वीडियो को लाइक कर दिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर दिएगा कुछ इस तरीके से, क्योंकि इस चैनल पर ऐसे ही और भी अच्छी अच्छी वीडियोस आती रहेंगी। और अभी हम लोग 1500 सब्सक्राइबर के बहुत ज़्यादा करीब हैं, तो आप लोग 1500 सब्सक्राइबर करवा दें। तो वेजिटेबल रैक पर मैंने वेजिटेबल प्लेस कर दिए है। अब हम लोग इनकी प्राइस मैक्स कर देते हैं। और अभी मेरे पास एनर्जी ख़त्म भी होने वाली है, बस सबकी प्राइस मैक्स हो जाए। और अब बस पाँच एनर्जी रह गई है। देखते हैं कि अवाकाडो में कितनी एनर्जी लगेगी। तो इसमें फोर एनर्जी लग चुकी है और अब मेरे पास बस एक ही एनर्जी बची है।
और अभी ये पीनट बटर रह गया था तो इसकी तो एनर्जी मैक्स नहीं हो पाएगी, क्योंकि आइटम की प्राइस मैक्स करने में तीन से चार एनर्जी तो लगती है और किसी किसी की तो पाँच से दस भी लग जाती है। तो देखते हैं कि पीनट बटर की प्राइस मैक्स करने में कितनी एनर्जी लगती है। तो इसकी प्राइस मैक्स करने में फोर एनर्जी लग रही है और अभी मेरे पास बस एक ही एनर्जी है। तो कोई नहीं, न्यू प्रोडक्ट लाइसेंस को अब हम लोग परचेज करते हैं। तो प्रोडक्ट लाइसेंस थ्री को मैं परचेज कर सकता हूँ फोर हंड्रेड डॉलर में। तो जब मैं इन प्रोडक्ट की प्राइस को मैक्स करूँगा तो उसी के साथ पीनट बटर की प्राइस को भी मैक्स कर दूंगा। तो यहाँ पर मैंने प्रोडक्ट लाइसेंस को बाय कर लिया है। तो इसमें चिकन मीट है, फ्राइस है और एप्पल जूस है और बीफ मीट और स्लाइस ब्रेड भी है। तो मीट वगैरह के लिए हम लोगों को फ्रीज़र की ज़रूरत पड़ेगी जो कि फोर हंड्रेड डॉलर का है। तो मैंने फ्रीज़र को बाय कर लिया है। तो फ्रीज़र को बाय करने के बाद अब हम लोग प्रोडक्ट को भी बाय करते हैं, क्योंकि शेल्फ वगैरह की ज़रूरत मुझे अभी नहीं है। और गलती से मैंने मैनेज पर क्लिक कर दिया, प्रोडक्ट फर्नीचर के बराबर में ही होते हैं। तो इन सब की प्राइस काफ़ी ज़्यादा ठीक है, मतलब कुछ की तो फिफ्टी प्लस है और कुछ की फिफ्टी तक है। तो जितनी प्रोडक्ट की प्राइस होगी उतना ही हम लोगों को प्रॉफिट भी ज़्यादा होगा। तो सारे ही प्रोडक्ट के ऑर्डर दे दिए, डिलीवरी में लगेगा टाइम, मैं आप लोगों को थोड़ी देर के बाद मिलता हूँ। तो बॉक्स की डिलीवरी में थोड़ा टाइम लग गया, एंड डे पर क्लिक करते हैं। तो हो चुकी है एक प्यारी सी सुबह और अभी मेरे पास हंड्रेड एनर्जी भी आ गई है। और अभी के लिए मैंने फ्रीज़र को भी यहीं पर प्लेस कर दिया है। आगे जाके हम लोग उसकी लोकेशन चेंज कर लेंगे। लोकेशन तो जैसा मैंने बताया मैं आगे जाके चेंज ही करने वाला हूँ। ब्रेड को मैंने प्लेस कर दिया है। तो ये लार्ज ब्रेड है और जो पहले हमारे पास थी वो स्मॉल ब्रेड थी, जो कि प्रोडक्ट लाइसेंस वन में होती है और शेल्फ में लगी हुई भी है यहाँ पर। और ये अभी प्रोडक्ट लाइसेंस थ्री में मिली है मुझे। वैसे प्रोडक्ट लाइसेंस थ्री में फ्रिज और फ्रीजर के आइटम है, क्योंकि इसमें मीट वगैरह है और अभी एक जूस भी था जो कि मैं नहीं लगा पाऊंगा फ्रिज में, क्योंकि मैंने वाटर बोतल को दो रॉ में फिल कर दिया है। अभी मैं इसी बॉक्स को थ्रो कर रहा हूँ और अभी थोड़ा ये भी नहीं समझ में आ रहा कि कौन सा आइटम कहाँ पर प्लेस होगा, क्योंकि एक दफ़ा प्लेस करने के बाद वो फिर चीज़ याद रहती है कि कौन सा आइटम कहाँ पर प्लेस होता है। और बॉक्स में थोड़े से आइटम बच रहे हैं तो हम लोग इन सारे ही बॉक्स को एक साइड पर ही रखेंगे, वरना पूरे supermarket में एम्प्टी बॉक्स हो जाते हैं और वो मुझे सही नहीं लगता है। तो यही वो जूस है जिसकी मैं बात कर रहा था। तो अभी हम लोग इसको प्लेस नहीं कर सकते हैं, क्योंकि जैसे मैंने बताया था कि मैंने वाटर बोतल को दो रो में प्लेस कर दिया है। तो अभी मैं इस बॉक्स को साइड पर ही रखने वाला हूँ ताकि मुझे याद रहे और मैं बाद में प्लेस कर दूँ उसको। तो जिनमें भी थोड़ा सा आइटम है तो मैं उन सारी बॉक्स को एक साइड पर ही रख रहा हूँ और जिनमें कोई आइटम नहीं बच रहा है उनको मैं ऐसी थ्रो कर रहा हूँ, उनको बाद में हम लोग ट्रैश में थ्रो कर देंगे। तो अभी फ्रीज़र के आइटम रह गए हैं और दो बॉक्स बचे हैं और ये दोनों ही आइटम फ्रीज़र में जाएंगे। इनमें से एक में चिकन था और एक में फ्राइज थे।
और बॉक्स में पता नहीं क्या ग्लिच हो गया था, ये खुद ही ओपन हो रहा था और खुद ही क्लोज। तो इस आखिरी बॉक्स के आइटम को प्लेस करने के बाद मैं एक एक करके सारे ही आइटम की प्राइस मैक्स करूंगा ताकि हम लोगों को ज़्यादा प्रॉफिट हो, क्योंकि नेक्स्ट एपिसोड में हम लोग बहुत ज़्यादा अपग्रेड करने वाले हैं अपनी supermarket को। तो आखिरी प्रोडक्ट को भी मैंने फ्रीज़र में प्लेस कर दिया है। तो अब मैं आप लोगों को सारे ही प्राइस को सेट करने के बाद मिलता हूँ। तो सारे ही प्रोडक्ट की प्राइस को मैंने मैक्स पे सेट कर दिया है, जिनको भी अभी मैंने प्लेस करा था। और अभी मैं Cashier को हायर करने वाला हूँ। हम लोगों को रोज़ यहाँ से आके Cashier को हायर करना पड़ेगा। तो ये चीज़ काफ़ी ज़्यादा यूनिक है और मैंने पहली दफ़ा कुछ इस तरीके से देखी है। तो यहाँ पर अभी मेरे पास है फाइव हंड्रेड टेन डॉलर और फिफ्टी सिक्स सेंट और अभी हमारी supermarket थोड़ी सी भरी भरी सी लग रही है। तो ये चीज़ काफ़ी ज़्यादा अच्छी हुई कि हम लोगों ने अपनी supermarket को अपग्रेड भी कर लिया, लाइसेंस को भी बाय कर लिया और अभी हमारे पास थोड़ा सा स्टॉक भी हो चुका है। और अभी मैं ये भी देखने वाला हूँ कि मैंने न्यू Cashier को हायर करा है तो इसकी स्पीड कितनी है, मतलब कि ये कस्टमर को उनके आइटम कितनी देर में सर्व करता है, या इन सारे ही Cashier की स्पीड सेम ही और मुझे तो सेम ही लग रही है। तो बस आज की वीडियो में इतना ही। तो ऐसे ही और अच्छी वीडियोस के लिए इस वीडियो को लाइक कर दिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर दिएगा कुछ इस तरीके से। और आज की वीडियो का लाइक एम है हंड्रेड लाइक्स। I hope कि आप लोग लाइक एम पूरा करवा देंगे। मैं मिलूंगा आप सब लोगों से अपनी अगली वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।